तो चलिए अब स्वेटर का नाप बता रहे हैं हम। अपने फुल साइज़ का ये स्वेटर बन रहा है, जिसका, जिसमें चेस्ट चालीस इंच है, लंबाई पच्चीस इंच है और चौड़ाई एक तरफ़ का बीस इंच है। तीरा पूरा पीछे से जब नापा जाएगा तो पंद्रह इंच है। हाथ की लंबाई तेईस इंच है और हाथ की कलाई की गोलाई जो है आठ इंच है। एक इंच में पाँच फंदे बनते हैं, इसी से हम अपना गुड़ा करके और बना लेते हैं स्वेटर।
फ्रेंड्स, ये कार्डिगन मैं खुद अपने हाथ से बनाई हूँ और इसको आप लोगों तक पहुँचाना चाहती हूँ। तो इसको आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ। देखिए, बहुत ही फिट और बहुत ही सुंदर कार्डिगन बना है और ये आठ नंबर की सिलाई से मैं बनाई हूँ इसको। बहुत फिट हुआ है, ऐसे ठंड बिल्कुल ही नहीं लगता है ये कार्डिगन से।
ये देखिए आगे का पल्ला हम शुरू किए हैं। ये पहले हम फंदा जो डाले हैं डिजाइन वाला, इसमें चार बार जो है धागे को मोड़े हैं और मोड़ करके ये फंदा डाले हैं। अब इसमें इसमें डिजाइन कैसे पड़ेगा ये हम आपको बताने जा रहे हैं। पहले हम देखिए, एक पल्ले में दाएँ तरफ पट्टी बनती है और एक तरफ बाएँ तरफ पट्टी बनती है, जिसमें भी कम से कम पंद्रह फंदा से कम पट्टी नहीं बनाया जाए। चौड़ी पट्टी रहती है तो अच्छा लगता है, गले तक जाता है तो बहुत सुंदर लगता है स्वेटर में। तो बी गले का ये कार्डिगन मैं बता रही हूँ। तो पहले एक सीधा एक उल्टा से शुरू कर रहे हैं आपका। ये देखिए, पहला फंदा तो हम उतार लेंगे, ऐसे ढीला ना हो हमारा ये फंदा से खींच लेंगे। और उसके बाद से एक उल्टा और एक सीधा, फिर एक उल्टा और एक सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा। ये किनारे की पट्टी है हमारी बाएं साइड वाली। अब ये, अब इसमें हमको दो उल्टा बनाए हैं क्योंकि डिजाइन बनाना है, डिजाइन इसके बगल में बनेगी। तो इसमें तीन सीधा है, और एक दो तीन, अब बीच में एक उल्टा है, एक उल्टा बुन लेंगे। फिर तीन सी, तीन सीधा बनाना हमको, यही बाद में चल के हम डिजाइन में मोड़ देंगे। अब इसमें बा, बाकी फंदा हमारा जो बनेगा उसको हम क्या क्या करेंगे, एक उल्टा बनाएंगे, पीछे फंदा करेंगे, एक चोटी को ऐसे उतार लेंगे, फिर एक ऐसे उल्टा आगे फंदा करके बना लेंगे। फिर इस चोटी को देखिए, ये चोटी उतर के बन रही है तो बहुत सुंदर बनेगा, ये ऐसे उतार लिया जाएगा। फिर एक उल्टा बनाएंगे, फिर इस चोटी को ऐसे उतार लेंगे, फिर एक फंदा बनाएंगे, फिर एक चोटी को ऐसे उतार लेंगे, फिर आगे एक उल्टा बनाएंगे, फिर इस चोटी को ऐसे उतार लेंगे, फिर हम ऐसे आगे फंदा करके एक उल्टा बनाएंगे। इसी क्रम से पूरे स्वेटर में हम डालते चले जाएंगे। ये खड़ी खड़ी चोटी बनेगी और स्वेटर बहुत सुंदर लगता है। एक उल्टा और एक चोटी को उतार लिए, फिर एक उल्टा, फिर एक चोटी को देखिए, ये चोटी बहुत सुंदर लग रही है, ये चोटी बहुत अच्छा बन रहा है ये स्वेटर में। और ये, ये चोटी को उतार लिए, लास्ट वाला फंदा जो है उसको बुन दिया जाएगा, इसको बुन दिया जाएगा ऐसे। अब उल्टी तरफ से, उल्टी तरफ से देखिए हमको पूरी सिलाई उल्टी बुन देना है। ये पूरी सिलाई उल्टी बुन देंगे, कोई फंदा न उतारना है और ना छोड़ना है, पूरे फंदे को हम ऐसे उल्टी तरफ से बना देंगे। अब देखिए इसी तरह से बनाते चले जाएंगे। अब ये पट्टी वाला फंदा पहले हम तैयार कर लेंगे, एक सीधा और एक उल्टा। ये देखिए ये पट्टी वाला फंदा हमारा है, एक सीधा है और एक उल्टा है। ऐसे करके पूरी पट्टी पहले तैयार कर लेंगे। ये आठ सिलाई हम बना चुके हैं। अब इसके बाद से आपको डिज़ाइन डालने के लिए बताने जा रहे हैं। आठ सिलाई बनाने के बाद से ये किस तरह से मोड़ के डिज़ाइन बनेगी। देखिए ये दो उल्टा है किनारे, ये दो उल्टा है, दो उल्टा है। अब इस तीन फंदा देखिए ये तीन सीधा है और बीच में एक उल्टा है, फिर तीन सीधा, छः फंदा एक सात फंदे में डिज़ाइन बन रही है। अब हम इसको सिलाई पर से इस तरह से गिरा देंगे फंदे को, सात फंदे को गिरा दिए और इधर से हम क्या करेंगे, इस उल्टे को भी ले लेंगे और तीन फंदा इधर से ले लिए और तीन फंदे को इधर से हम सिलाई में इस तरह से उठा लेंगे। देखिए इस तरह से दो और ये देखिए तीनों फंदा हम ऐसे उठा लेंगे। चाहे तो आप सेफ्टी पिन की सहायता से भी बना सकती हैं, सेफ्टी पिन में भी उठा के मोड़ दिया जाता है। अब देखिए इसको ऐसे ले लिए और फिर इसको हम उल्टा बीच में रख दिए हैं और फिर तीन फंदे को हम अपना चढ़ा लिए हैं। देखिए तीन फंदा हमारा चढ़। अब पहले उधर वाले फंदे को पहले हम बुन देंगे। अब इसको ऐसे सिलाई डाल के एक दो और ये तीन फंदे को हम पहले बना लेंगे ऐसे। फिर तीन बन गया, एक बीच में हमारा उल्टा है, इसमें तीन फंदा बना लिए सीधा और एक बीच में उल्टा का उल्टा बनाएंगे, ये उस उल्टे को हम उल्टा बना देंगे ऐसे। अब फिर तीन फंदा सीधा, एक दो अब तीन। देखिए ये पलट दिए हैं, ये इधर वाला सीधा जो तीन था इधर चला गया, इधर वाला तीन सीधा जो था अब इधर आ गया, इसको ऐसे पलट दिया गया है। अब यहाँ दो उल्टा हमारा है, अब ये देखिए ये उल्टा और सीधा को ऐसे उतार लिया जाएगा, फिर एक उल्टा और फिर सीधे को ऐसे उतार लिया जाएगा, फिर एक उल्टा, फिर फंदा पीछे करके इस सीधे को ऐसे उतार। ये देखिए चोटी बनता चला जा रहा है, बहुत खूबसूरत चोटी लगेगी। और ये पूरे स्वेटर में इसी क्रम से बनाना है।
ये पीछे फंदा करके ये सीधा को उतार लिए हैं, फिर आगे फंदा करके एक उल्टा बना लेंगे, एक उल्टा, फिर एक सीधे को उतार लिया ऐसे, फिर एक उल्टा, फिर पीछे फंदा करके सीधे को उतार लिए, चोटी सब उतारते चले जाएँगे और एक उल्टा बीनेंगे बीच में, फिर ये सीधा ऐसे उतार लेंगे। इसी क्रम से पूरा फंदा बना लेंगे। देखिए इस तरह से डिजाइन बनेगा। ये आगे बॉर्डर है जो गले तक पूरा चला जाएगा, बीच में डिजाइन है, ये डिजाइन है, और उसके बाद से ये एक चोटी, फिर एक उल्टा, फिर एक चोटी, फिर एक उल्टा, ऐसे करके पूरा क्रम बना लेंगे। अब देखिए ये अब उल्टी तरफ है, ये सीधा है और ये उल्टा है। उल्टे तरफ से हम पूरा उल्टा यहाँ तक बीन लेंगे बॉर्डर छोड़ के। ये गले का जो बॉर्डर जा रहा है, बटन पट्टी जा रहा है, इसमें एक सीधा एक उल्टा बीना जाएगा, बाकी पूरी सिलाई हम उल्टी बीन लेंगे। देखिए अब ये हम डिजाइन डाल दिए हैं, फिर उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बीन लेंगे। अब यहाँ से हमको आठ सिलाई इसी क्रम से बीनना है। ये आठ सिलाई बीनने के बाद से फिर इसको पलटा जाएगा। अब इधर का फंदा उधर, उधर का फंदा इधर किया जाएगा। अब आठ सिलाई तक प्लेन हमको बनाना है। अब इसी क्रम से इधर तो बटन पट्टी है, बटन पट्टी पहले हम बना लें एक सीधा, और ये फंदा हमको ऐसे टाइट करके उतार लेना है जिससे लूज ना हो। अब ये उल्टा और ये सीधा, ये उल्टा, ये सीधा, ये उल्टा, ये सीधा, ये उल्टा, ये सीधा, बटन पट्टी हो गई। अब दो उल्टा हम डिजाइन के किनारे डाले हैं, ये दो उल्टा पहले बना लेंगे। देखिए अब तीन फंदा ये डिजाइन वाला है जो ये पलटा गया है, ये तीन फंदा इधर का जो पलट के इधर ले आए हैं और इधर का पलट के नीचे से ले आए हैं। अब ये तीन सीधा बनाना हमको, एक दो तीन, बीच में एक उल्टा है, इसे उल्टा बना लेंगे। फिर तीन सीधा, एक दो और तीन सीधा है। और फिर एक उल्टा बना के फिर वही सीधे को हम पीछे फंदा करके ऐसे उतार लेना हमको, ये चोटी जाएगी पूरा। और फिर एक उल्टा, फिर ये ऐसे उतार लेंगे, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा उतार लेंगे, फिर ये उल्टा, फिर ऐसे उतार लेंगे, फिर उल्टा। ये छह फंदा डिजाइन वाला है, तीन इधर से है, एक इधर से है। तो अब हम पहले इधर वाले फंदे को उधर किए थे, अब इस फंदे को पहले आगे बुनना हमको, ये तीन फंदे को पहले आगे बनाएंगे। अब सेफ्टी पिन पे हम इसे उतार लिए हैं, उतारने के बाद से अब इस फंदे को पहले हम बना लिए, सेफ्टी पिन में उतार लें तो आसान हो गया है, ऐसे बंद कर दें आप। फिर अब इस फंदे को पहले इधर वाले फंदे को, अब देखिए ये पहले हम इधर नीचे वाले फंदे को इधर ले गए थे, अब ऊपर वाले फंदे को पहले बनाना हमको, तो ये तीन, इस तीन फंदे को पहले हम बना लेंगे, एक दो, तीन बना लिए। अब सेफ्टी पिन वाले फंदे को हमको ऐसे घुमा देना है, घुमा के इस पर सिलाई पर चढ़ा लेना है। इसको सिलाई पर देखिए, अब ऐसे पहले हम चढ़ा लेंगे इसको ऐसे सेफ्टी पिन खोल के, और इस फंदे को हमको अब इधर चढ़ाना है। ऐसे खींच के निकाल लेंगे और इसको हम पहले ऐसे चढ़ा लेंगे। एक, दो, तीन, चार। पहले हम उल्टा बीन लेंगे। एक ऐसे उल्टे को पहले हम ये उल्टा बीन लिए और फिर इसको हम सीधा बनाएंगे। फंदे को पहले यहाँ बन गया है ये तीन सीधा बीन के, एक उल्टा और फिर तीन सीधा। ये इधर वाला फंदा इधर चला गया, इधर वाला इधर चला गया। अब इसको हमको तीन बीनना है ऐसे, एक, दो, एक, तीन, तीन फंदा ये बन गया। इस तरह से डिजाइन बन गया पूरा। अब ये कंप्लीट हो गया। अभी बगल वाला फंदा जो है उसको एक उल्टा बनाएंगे, ऐसे एक उल्टा और एक चोटी ऐसे उतार लेंगे। फिर एक उल्टा ऐसे बनाएंगे, फिर एक चोटी ऐसे उतार लेंगे। फिर आगे फंदा करके एक फंदा बनाएंगे उल्टा और फिर एक चोटी ऐसे उतार लेंगे। इसी क्रम से पूरा स्वेटर बनाना है। अब देखिए ये डिजाइन तैयार हो गई जैसे ऐसे। अब फिर हमको आठ सिलाई बाद फिर ये इधर का उधर पलट देना है। दोनों तरफ घुमाते जाएंगे, डिजाइन बहुत सुंदर बनेगी, इस तरह से बनती चली जाएगी। मेरा ये कार्डिगन बन के तैयार हो गया है। और ये देखिए ये डिजाइन दोनों तरफ से किनारे किनारे ये डाले हैं, बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये दोनों तरफ डिजाइन गया है और गला हम यहाँ से चोटी से घटाए हैं। ये किनारे वाला फंदा जो हमारा है, ये चोटी गई है, इसी चोटी पर पूरा गला वहाँ तक चला गया है। इसे किनारे शेप बहुत सुंदर आ गया है। आस्तीन जो है, आस्तीन घटाने से पहले आठ सिलाई पहले गला घट जाता है, तो गला थोड़ा सा बड़ा रहता है तो अच्छा लगता है। और आस्तीन से छः छः सिलाई आठ सिलाई दोनों ठीक रहता है। अच्छा, जितना फंदा हम नीचे रखते हैं उतना ही ऊपर रखते हैं, क्योंकि कार्डिगन में अगर बॉर्डर में कम फंदा डाला जाता है और ऊपर बढ़ा दिया जाता है, ये ये बॉर्डर पीछे खींचने लगता है। तो कार्डिगन में दोनों फंदा बराबर पड़ता है, नीचे से ऊपर तक बराबर। और यहाँ किनारे एक एक फंदे का शेप दे देते हैं, जिससे जो है और बढ़िया सुंदर शेप आए। और ये मेरा कार्डिगन बन के तैयार है। चालीस फंदा आस्तीन में डाले हैं और यहाँ धीरे धीरे छः छः सिलाई पर एक एक फंदा बढ़ा के तैयार किए हैं। <clears throat> अब यही पट्टी पूरी बिनती चली जाएगी, फिर गले में जाके एक तरफ जोड़ दिया जाएगा इसको। और ये कार्डिगन अगर पसंद आए आपको मेरा स्वेटर, तो आप इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करिए।